तॉर्नमेंट जिसका आज तीसरा दिन है और पांचमा मैच शेला जाएगा चेंपिन्शिप का इशाल एसोसियेट्स और सेंटर ओफ एक्सिलेंस यह टीमें आपने सामने है बड़ी शानदार यह पीछा है टी-20 क्रिकेट के लिए से अची विकेट नहीं हो सकती है और उमार अक्मल जो कपतान है आज उनने टॉस जीत कर अबर आलूद मौसम में पहले बैटिंग करने का फैस्सा किया है जो कद्रे हैरान कुन है अगने फैस्टेंगे जागे लिए और अच्छा लगाया और बॉंडरी के पार गेंद को पुछा दिया ये नोबॉल भी थी एक और उठतावा शॉट, इसवार एक और चखका, फाइल एक पोजिशन पर फील्डर दाइरे में थे, अगर वो बाउंडरी पे भी होते हैं, तो कुछ नहीं बिगाड़ पाते हैं, यहां फैजान आगे हैं, यहन करने के लिए, बहुत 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 थी, लागे पांचों घी में हो गई, इस शाल असूसियर्ट्स की, एक और अच्छा शॉड, गैब ढूंड निकाला, चार नंसका और इजाफा, और यह उठागर खेला, यह बादलों से पहले यह बरसना शुरू हो गए, मुहमाद सुदैस यहां टी एच्छ शिक्स में, अवा में खेल दिया, मिड़ॉन के उपर से होती हुए गेम गई, चार रंस के लिए, बिसमिला खान, यह आज भी अपनी इनिंग्स वहीं से शुरू कर रहे हैं, जहां इन्होंने दो दिन पहले खत्म की थी, पैर्ट से टिकल करती हुए गई, चार रंस का और इजाफा, फाइनले के खिलाडी फाइन थे, लेकिन कोई मौका नहीं था, एक बार फिर वही शॉर्ट, यह एक्शन री प्ले था, यह उसी तरह की गेंद, और इस बार वाज़ तोर पह बलेस टकरा कर गई, बिस्मिल्हा कान ने यह के बाद दीगरे दो चौके लगाए, और सिर्फ तीन ओवर्ज में ही, इशाला सूसी रट्स को पचास के पार पहुचा दिया, मुनीब कप्तान आए, और यह उनका इसक्बाल कया, और साइड में फोर्स फुल शॉर्ट खेला, लेफ्ट हैंडर का यह टिपिकल शॉर्ट था, स्कूर अव द विकेट, एक और उंदा शॉर्ट, इस बार भी लेंथ मिल गई, और विद द बाउंस के लाब, शांदार बैटिंग अमजाहरा सुदेश की जानेंब से, और आउट हो गए, इस मरतबा अउन दी अप ड्राइव करना चाहते थे, थोड़ी सी पेस में तबदिली की, और फराज ने मिडवान पर एक अच्छा कैच लिया, आगे की जानेब डाइव लगाते हुए, और सदेश की एंटरप्राइजिंग इनिंग्स का खात्मा कर दिया, यह बोट ज्यादा शॉर्ट्स केल रहे थे, और ऐसे में गलती का इमकान बढ़ जाता है, यह उम्दा कैच लिया, फराज ने सामने की तरफ, नो बॉल के साथ स्टार्ट किया, बीके ने उठा की खेल दिया, मिड़फ के ओपर से चार रंज मिल जाएंगे, बहुत ही शानदार बैटिंग जा रही है, बिस्मिल्ला खान के जानेब से, रूम दिया, पॉइंट कवर के ओपर से, छे रंज के लिए, बिस्मिल्ला खान, बहुत शानदार फॉमैं, बश्मिलण बिस्मिल्ला खान के लिए खिर बाटिंग जी determining ओपर से हिए इस मिलेखुय। एक बार फिर उठा की खेल दिया है चे रंज के लिए बिसमिला खान बहुदी शांदार फॉर्म में कलाईयों का जबर्दस इस्तमाल एक बार फिर एक और चका एक बार फिर रूम दिया अपने आपको तर्ड पे फिलर है लेकिर रोक नहीं पाएगा चौका और चकों की बारिश है यहाँ पे बिसमिला खान के जानिब से यहाँ जाएगी जाएगी चार रंज के लिए बाहर यहाँ जाएगी बाटिंग है दोनो तरफ से एक तरफ है बिसमिला तर दूसरी तरफ है सोहिब मकसूद इसबार खेल दी है मिट वेड की जानिब कलाईयों का बहतीरीण स्टमाल फीलर मौजूद है लेकिन डोग नहीं पाएगे एक और चौका इसबार सोहिब मकसूद के नाम एक बाप फेर अच्छा शॉट है, मिड्वेटरी जाने, कोई फील्डर मौजूद नहीं है, एक और चौका, सोहेब मकसूत के नाम, यहां बे चौके ही चौके लग रहे हैं, मौनीब की अगेर, इसको जोदातरे केसे केल दिया, हाफ साइट पर, और अच्छा स्टोक था, और फील्डर काफी दूर तक दोड़ते लगए, बिसमिल्ला ने उठा की खेला है, लेकिन फील्डर मौजूद है, लेकिन रोक नहीं पाएंगे, बहुत ही शांदार प्लेस किया, शौट यह बिसमिल्ला का, और इस चौके के साथ, सिर्फ 16 बालों पे अपने 50 रंस मौकमल के हैं, बिसमिल्ला कान ने, बहुत ही धुआंदार बाटिंग, बहुत ही स्किलफूल बाटिंग, बहुत ही अटाकिंग बाटिंग, शौट पेच, फील्डर मौजूद है, लेकिन उनके सरके उपर से, आज किस्वत भी इशाल असू सिर्फाइजेशन हो गें, चार्ट रंस के लिए बाउंडरी लाइन के बाहर, येक मुझकिल स्टोक होता है, लेकिन बड़े सहल अंदास से, बिसमिल्ला ने स्टोक को केला, अब लिर्जाक आ गये हैं, लेकिन वापनी लाइन से हट गये थे, और इसे फ्लिक कर दिया, प्र खतरनाग बैट्समेन हैं और ये पूरी रफ्तार से शॉट खेला यहां पर अची एफर्टी फिल्डर की लेकिन इस गेन को बॉंडरी लाइन के पार जाने से नहीं रोक पाए हुंदा शॉट संसेशनल शॉट था सुहेब मक्सूद ने एक्स्टर कावर के उपर से चका लगाया यह अच्छा शॉट खेला इस बार फिर एक्स्टर कावर की जाने बब गेन जमीन से लगी लगी गई अच्छा शॉट खेल लगाया बेलकुल खड़े खड़े अगले कदम पर जाकर इसमें ताकत थी इसमें रिस्ट भी इन्वाल थी बहुत उचा शॉट खेल दिया है आउट हो जाना चाहिए और आला कैच लिया लेकिन ये नो बॉल अहाँ अली रजाक इनको विगेट लेने का मौका मिल गया था लेकिन ये गलती कर बैठे इस बार नहीं देख सके चार रंस को और इजाफा फिल्डिंग टीम की बेहद मुश्किराथ हैं इस वक्त और उम्दा शॉट इस बार लॉंग आफ के दायं जानें से गेंद गई और ये छे रंस होंगे फ्लैट हिट बिसमिल्ला कान की उम्दा प्लेस्मेट भी थी यहां पर सांस लेने की वाकिए मौलत नहीं है यह च्छका लगा कर निस सेंचरी तक पहुंचे सुहेब मकसूद याज ही पहुंचे हैं वन डौन आए हैं अपनी पसंद की पॉजिशन पर और अपने फेवरिट शॉट्स एक के बाद एक खेल रहे हैं बड़ी उम्दा बैटिंग सुहेब की और ये एक और जोरदार शॉट है ये गेन भी चले जाएगी बाउंटी लाइन के पार एक टिपा लगने के बाद एक और चौका यहाँ पर सुहेब मकसूद के लिए ये जो बारिश बरस रही है सुहेब मकसूद और बिस्मिला के बैट से उससे बेहतर वो बारिश है जो आसमान से उतर रही है बॉलिंग साइड के लिए अब बारिश इतनी तेज हो गई है कि ये चौके चुके ये यहाँ पर रोकना पड़ेंगे और ढापना बहुत जरूरी हो गया है पिच को और प्लेइंग एरिया को पारिश के वकफे के बाद खेल दोबारा शुरू होने को है इशाल असूसियेट्स कीनिंग्स महदूद कर दी गई और अब सेंटर अफ एक्सिलन्स की इनिंग्स का आखाज होगा और यहाँ पर ताज़ा तरीन खबर यह है जो प्लेइंग करडिशन में जो चेंज हुई है एक सो ब्यासी का टारगिट दिया गया है सेंटर अफ एक्सिलन्स को और यह इनिंग्स जो है वो महदूद होगी दस ओवर्स तक अगली गेन फिर शॉर्ट इस मरतबह हवा में मिट ओफ के फिल्डर गेन के नीचे आ रहे हैं और पहली विकेट और बड़ी विकेट एहसान अली पहले ये ओवर में अबरार से मात खा गए खड़े खड़े इसको पुल करने के अंदाज में खेलने के लिए गए थे लेकिन गेन टहर गई और फिर टॉप एच को लगी जहां पर मिटॉप पर गेन सीधी फिल्डर के पास गई प्र गेन हवा में थी लेकिन फिल्डर की डाइविंग एफ़र्ट इसको रोकने के लिए काफी साबित नहीं हुई जोरदार चौट था इसके इसको जोरदाफिके से कच किया है अच्छी कच है और गेन चार्ड रंज के लिए बाहर जाएगी तो ये बिलाल का एक आत्मूदा स्टोक है आफ साइट पे काफी तकड़े हैं ये क्रेकिंग पुल शॉट ये शांदार चुका है और काफी दूर जाकर गेन गिरी और शाहिकी ने क्रिकेटर दगावे बैठे हुए जो रिजर्व के लाडी हैं वो भी दादेते हुए जैन को इस मर्दबा रूम दिया प्रेट डान दे ग्रावन एक और चक्का बैक तो बैक सिक्सेज एक मर्दबा फिर इस मर्दबा टॉप एज है लेकिन कोई भी फिल्डर उस इलाके में मौजूद नहीं एक और चक्का है ट्रिक ओप सिक्सेज जैन ने अबरार को आड़े हाथ हो लिया और उनका जो जादू है वो जैन पर कोई इसर नहीं दिखा रहा इस वक्त इसमार जोदा ड्राइब अच्छी ड्राइब और मीट अच्छी स्टोक लगना शुरू हो गया खासव पे जैन लिजिस्टी कसी ये चौका लगा अच्छी तो वाच उपर से खेल दिया है चार रंस के लिए विलाल डार अपना टालेंट शो करवाते हुए कि ये ग्राउं के चारो तरफ शॉट मार सकते हैं अच्छा शॉट खेला वाइड ओफ लॉंग ओफ हालांके ये दो फिल्डर से ऑफसाइड में बाउंडरी राइडर दोनों के दरम्यान कम फासला था लेकिन फिर भी गैप ढूंड निकाला और उठा खेलाई से गेंद हवा में और मैदान के बाहर भी संसरी हैस हिट बिलाल की जानिम से और ये गेंद भी सजावार थी चखेगी और ये मैच भी अंग्णाई ले रहा हैं और बहुत इस शांदार कैच लिया ये बाउंडरी लाइन पर मौझूद थे शाजे भटी जिन्होंने दो दिन पहले दो बड़े अच्छे कैचिस पकड़े थे ये उंदा शाट के लाँ एक्स्ट्रा कवर्ड पर च्छका लगा दिया जैन ने आज चंद ऐसे शाट सुह मकसूद ने पहली इनिंग्स में खेले थे और ये जवाबी कारवाई है अदानियाल ने काफी तेज रफ़तार ओवर किया था पहला अब आरें फार हैंट से और बोल्ड कर दिया विक्टों में तेज गेंड और इसका कोई जवाब ने मुनीब के पास उनकी विक्टें बिक्र गई क्लोज अफ जिस टंप्स ये बॉल किया था बैट और पैट के दिर्मियान गैप था और विक्टें बिखर गई कप्तान मुनीब वासिफ की और बोल्ड कर दिया स्लो डिलिवरी मुकमल तोर पर धोका खा गए सुहेल तनवीर यह पहला गेंट तेज था और उसके बाद फिर तेज गेंट की तो अको कर रहे थे सुहेल तनवीर आए और गे और एक और काम्याबी यहां पर एहमद दानियाल को हासिल हुई है यह अपनी पेस को चेंज किया और बिल्कुल लाइन को मिस कर गए और यह गेंट उनकी आफस्टरम से जाटकराई वापिस जाना होगा सुहेल तनवीर को खुर्रम की गेंट को फले कर दिया उस्टाम के बाहर अच्छा शाट था रूम दस्तियाब था और इसके साथ ही जैन की निफ सेंचरी मुकमल हो गई शानदार इनिंग्स जैन की टाइम किया इसे इस मरतबा मिड ओफ को पार नहीं कर पाएंगे और कैच ले लिया रिवर्स कप से कप्तान अमर अक्मल ने और एक और विकेट मिल गई यहाँ पर इशाल एसोसियेट्स को शोर्ट को रोक दिया पूरा शोर्ट नहीं कहला यही वज़ा है कि गेन काफी देर हवा में रहने के बाद मिड ओफ पर कप्तान अमर अक्मल के हाथों में महफूज हुई जन्वर अली ने विकेट हासिल कर ली 51 रंस के साथ टॉप स्कोरर थे जैन उन्हें अब आखरी ओवर में वापिस जाना होगा लेकिन अपना तासुर चोड़ने में कामयाब हुए हैं जैन 51 रंस की शांदर एनिंग्स खेली है इस बड़ी टीम के खिलाफ जी बिल्कुल और यही वो लर्निंग थी जिसकी बात कर रहे थे स्टेंड आउट बैटर रहे जैन सेंटर आफ एक्सलेंस की जानब से लेकिन अनवर अली का यॉरकर उनका काम तमाम कर गया और एक्स्टम से बाहर गेंड थी आउक्वर्ड बांस हुआ फुट मार्स को लग कर इसलिए बिसमिल्ला को भी मौका नहीं मिला गेंड रोकने का और चार रन बल्ले से लगती हुई गई थी एक हाथ से स्ट्रोक खेला है क्या ये बाउंडरी क्लियर कर पाएगा नहीं सोहेब मकसूद ने कैच थाम लिया और विक्टों की जड़ी लगी हुई है यहाँ डियेचे में लेकिन काफी देर हवा में रहा लेकिन जहां सुहेब मकसूद खड़े हूं वहाँ पर कैच ड्रॉप होने के इमकानाथ कम ही होते हैं और यहां 98 रन्जी बना पाई सैंटर ओफ एक्सिलेंस की टीम कर रहाँ दस सो वर्ज में 182 रन्ज का हदफ उन्हें आसिल करना था इशाल एसोसियेट्स ने एक आसान काम्याबी हासिल की है 12 ओवर्ज में 201 रन्ज का पहाड़ खड़ा कर दिया था इशाल एसोसियेट्स ने सुहेब मकसूद असी और बिसमिला खान 78 रन्ज के इस साथ नौट आउट रहे जबके जवाब में 10 ओवर में रिवाइस टार्गिट मिला था 182 का और उसके जवाब में 98 रन्जी बना पाई सेंटर ओफ एक्सिलेंस की टीम और इशाल एसोसियेट्स ने 83 रन्ज से काम्याबी हासिल की झाल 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 झाल